हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Devendra Singh और दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं एक नया टॉपिक। उसमें हम देखेंगे कि इंडोनेशिया की जो नई कैपिटल अभी शिफ्ट की जा रही है उसमें और इंडिया की हिस्ट्री में कुछ सिमिलरिटीज़ देखने को मिली हैं। यानी कि क्या है वो हिस्ट्री, वो हम जानने की कोशिश करेंगे कि भाई इंडोनेशिया और इंडिया की जो हिस्ट्री है, इतिहास है, उसमें क्या क्या समानता है, कैसे इंडोनेशिया का इतिहास है वो इंडिया के इतिहास से कनेक्टेड है, तो वो हम जानने की कोशिश करने वाले हैं। दोस्तों थोड़ा सा पहले हम चलते हैं, उससे पहले थोड़ा सा मैप देख लेते हैं इंडोनेशिया का। अगर थोड़ा सा और क्लियर करें तो ये है आपके सामने इंडोनेशिया का मैप। हम बेसिकली देखने वाले हैं कि इंडोनेशिया की एक तो नई कैपिटल शिफ्ट की जा रही है, आखिर उसके पीछे कौन-कौन से रीजन हैं, प्लस में इंडोनेशिया की जो नई कैपिटल शिफ्ट की जा रही है दोस्तों वो एक हिंदू किंगडम से बिलोंग करती है, तो उसके बारे में हम जानेंगे कि कैसे वो इंडिया से कनेक्टेड है। अगर दोस्तों हम बात करें एंशिएंट ईरा की या हम बात करें मिडिवल ईरा की, दोस्तों लगभग एंशिएंट ईरा था मोटा-मोटा उस टाइम पे जो ये हमारा साउथ ईस्ट एशिया था। मैंने क्या कहा, ये जो साउथ ईस्ट एशिया वाला एरिया था दोस्तों, यहाँ पर हिंदू एम्पायर है वो रूल क्या करते थे। यानी आप बोल सकते हो कि प्राचीन काल के टाइम पे हम बात करें तो ये जो पूरा का पूरा साउथ एशिया वाला जो हिस्सा होगा, साउथ ईस्ट एशिया वाला, यहाँ पर दोस्तों हिंदू रूलर हुआ करते थे। क्योंकि उस टाइम तक क्या है, इस्लाम का उत्थान है, आप बोल सकते हो कि इस्लाम है वो धर्म बन के नहीं आया था। लेकिन दोस्तों अगर हम बात करें तो धीरे धीरे लगभग हम बात करते हैं सिक्सटी सेंचुरी में, यानी सोलहवीं शताब्दी में दोस्तों ये जो इंडोनेशिया आपकी कंट्री दिख रही है, यहाँ पर मुस्लिम रूलर का रूल है वो आता है। तो उससे पहले यहाँ पर हिंदू धर्म है वो आप बोल सकते हो कि सत्ता में रहते थे, या फिर हिंदू धर्म के रूलर है वो बेसिकली यहाँ पे गवर्न है वो किया करते थे। तो ये तो थोड़ी सी मैंने आपको हिस्ट्री बताई। अब हम चलते हैं इसकी नई कैपिटल के बारे में कि भाई जो नई कैपिटल शिफ्ट की जा रही है उसके पीछे रीज़न क्या है। दोस्तों काफ़ी न्यूज़ आ रही है आजकल कि भाई इंडोनेशिया की जो पुरानी कैपिटल है जो एट प्रेजेंट में वो है जकार्ता, जो कि आपकी यहाँ पर है। ये जो आइलैंड आपको दिख रहे हैं यहाँ पर इंडोनेशिया की फ़िलहाल क्या है, कैपिटल है करंट प्रेजेंट वाली। लेकिन दोस्तों अभी इंडोनेशिया सोच रहा है कि भैया ये जो कैपिटल है यहाँ से जकार्ता से, इसको दोस्तों इस बोर्नियो आइलैंड, ये जो आपको बड़ा सा आइलैंड द्वीप दिख रहा है, इसको दोस्तों बोर्नियो आइलैंड बोलते हैं, ठीक है। तो कुछ खास चीज़ें ध्यान रखनी है। ये जो आपको बोर्नियो आइलैंड यहाँ पर दिख रखा है ये रहा, ये दोस्तों तीन देशों के अंडर आता है, यानी इस पे तीन देशों का कब्जा है, तीन देश बोल सकते हो इस पे हैं। जैसे ये जो आपको यहाँ पे दिख रहा है रेड रेड वाला, ये है दोस्तों इंडोनेशिया का पार्ट, ठीक है। ये जो आपको बाकी हिस्सा यहाँ पे दिख रहा है ये ग्रे कलर का सा, ये हिस्सा है दोस्तों, ये है मलेशिया का, यानी जो मलेशिया कंट्री है उसका ही ये पार्ट है। और जो यहाँ पर आपको एक छोटा सा ये वाइट कलर का निशान दिख रहा है, ये छोटा सा, ये है दोस्तों ब्रुनेई कंट्री।
तो ध्यान रखना ये पूरा बोर्नियो आइलैंड है एक बहुत बड़ा, और इस आइलैंड पर बेसिकली तीन देश हैं। एक है इंडोनेशिया सबसे ज़्यादा, फिर है आपका मलेशिया, और फिर है थोड़ा सा यहाँ पे ब्रुनेई नाम का देश सुना होगा आपने साउथ ईस्ट एशिया में, वो यहाँ पर। तो ये चीज़ थोड़ी सी आपको ध्यान और रखनी है। अब दोस्तों इंडोनेशिया अपनी जो कैपिटल है उसको यहाँ, ये जो जावा आइलैंड है ना, यहाँ पर जकार्ता नाम की सिटी है, जकार्ता अभी क्या है करंट प्रेजेंट इनकी क्या है कैपिटल है, तो वो इसको शिफ्ट कर रहे हैं इस बोर्नियो आइलैंड के ऊपर। तो ये आपको ध्यान रखना है, क्यों किया जा रहा है वो मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों इसके पीछे जो सबसे बड़ा रीजन है वो ये है कि भाई जो जकार्ता है ना वो दोस्तों उसकी पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा हो गई है। यानी जकार्ता जो आइलैंड है, आप बोल सकते हो जो कंट्री कैपिटल है सॉरी यहाँ की, वो दोस्तों और पॉपुलेट हो गई है, यानी वहाँ पर जनसंख्या बहुत ज़्यादा हो गई है, तो वहाँ पर डेवलपमेंट में दिक्कत आ रही है, प्लस में दोस्तों वहाँ पर ट्रेड वगैरह और हर एक चीज़ में समस्या बढ़ती जा रही है। और इसी के साथ एक नई चीज़ है दोस्तों, ग्लोबल वार्मिंग। हम सब ने काफ़ी बार डिस्कस किया है कि ग्लोबल वार्मिंग से दिक्कत क्या है सर, ये जो छोटे छोटे आइलैंड कंट्रीज़ है ना, ये पानी में डूबती जा रही हैं, क्योंकि सी लेवल क्या है इंक्रीज हो रहा है, और due to increase the sea level हो क्या रहा है सर, ये आइलैंड धीरे धीरे पानी में क्या है डूबते जा रहे हैं। इसलिए दोस्तों माना जा रहा है कि लगभग 2050 आते आते ये जो आपका पूरा का पूरा जो है जकार्ता आइलैंड दिख रहा है, ये सारा का सारा लगभग वन थर्ड पानी में डूब जाएगा। तो भाई सीधी सी बात है कि समस्या आएगी। तो इसीलिए दोस्तों अभी सोचा गया है कि भाई हम इस कैपिटल को यहाँ से शिफ्ट कर लेते हैं। जैसा दे रखा है कि जकार्ता में ऑलरेडी पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, प्लस में दोस्तों बहुत भीड़ भाड़ है, साथ में अगर हम बात करें तो यहाँ पर ट्रेड वगैरह की भी दिक्कत आ रही है, मैनेजमेंट सब हो नहीं पा रहा है क्योंकि और क्राउडेड हो चुका है। यहाँ पर लगभग तीन करोड़ के आसपास लोग हैं वो भी रह रहे हैं, तो ये दिक्कत आ रही है। ठीक है, तो अभी जो नई कैपिटल शिफ्ट की जा रही है दोस्तों वो आपको ध्यान है वो रखनी है, उसका नाम है नुसंतारा। यानी ये जो बोर्नियो आइलैंड है, ये जो बोर्नियो आइलैंड दिख रहा है, यहाँ पर नुसंतारा नाम की जगह है, सिटी है, वहाँ पर इंडोनेशिया की नई कैपिटल को शिफ्ट किया जाना है। तो ये अभी सारी की सारी न्यूज़ है जो मैंने आपको बताई। साथ में मैंने आपको बताया कि इंडोनेशिया का ही ये पार्ट है जो आपको ध्यान रखना है, बोर्नियो आइलैंड है। यहाँ पर तीन देश हैं, कौन कौन से बताए मैंने आपको। एक मैंने आपको यहाँ पर बताया कौन कौन सा सर, एक आपका इंडोनेशिया खुद है, दूसरा मलेशिया का है, और तीसरा यहाँ पर ब्रुनेई नाम की एक कंट्री भी है। तो ये आपको ध्यान रखना है। अब क्वेश्चंस कई तरीके से बन सकते हैं इनके बीच में दोस्तों, यहाँ पर आपको रास्ते पता होना चाहिए कि कौन सा सी है, कई तरीके से क्वेश्चन से बनेंगे। Is it clear? तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। अब आगे और अगर हम बात करें, अब हमारी एक खास चीज़ें चलती है कि सर क्या इंडोनेशिया वर्ल्ड की पहली ऐसी कंट्री है जो अपनी कैपिटल को शिफ्ट कर रहा है? नहीं भैया, ऐसा नहीं है दोस्तों। इंडोनेशिया से पहले अगर हम बात करें, मलेशिया है, उसने भी अपने कैपिटल को शिफ्ट किया था, म्यांमार ने भी अपने कैपिटल को शिफ्ट किया है। तो ये कोई पहली बार नहीं हुआ इतिहास में, यानी ऐसा होता है बहुत बार जब कोई भी सिटी और पॉपुलेट हो जाती है, वहाँ पर आगे मैनेजमेंट में दिक्कत आती है, तब कैपिटल को शिफ्ट किया जाता है। लेकिन दोस्तों इसके साथ कुछ खतरे भी हैं, जैसे कि जो इन्वायरमेंट स्पेशलिस्ट हैं जो पर्यावरण ज्ञाता हैं उनका ऐसा कहना है कि भैया ये जो बोर्नियो आइलैंड है ना, यहाँ पर दोस्तों जो फॉरेस्ट की वेराइटी है ना, या बोल सकते हो कि जो डाइवर्सिटी है, बायोडाइवर्सिटी है, वो काफ़ी ज़्यादा है। तो अगर यहाँ पे डेवलपमेंट होगा ना तो बायोडाइवर्सिटी है, इकोसिस्टम है, इसका नुकसान होगा। तो ये एक चिंता का टॉपिक भी है, ठीक है। तो ये चीज़ थोड़ी सी आपको ध्यान रखनी है। इसके साथ ही अगर मैं आपको थोड़ी सी हिस्ट्री के बारे में और बात करें इंडोनेशिया की, तो दोस्तों इंडोनेशिया है वो दुनिया की सबसे बड़ी मुस्लिम आबादी का एक घर है। सबसे ज़्यादा वहाँ पे मुस्लिम आबादी है पूरे विश्व में। वहाँ पर लगभग दोस्तों अगर हम बात करें तो अप्रोक्सीमेट चार करोड़ के समथिंग वहाँ पर मुस्लिम हैं वो माने जाते हैं, जो कि छोटे से एरिया के अंदर। इसके साथ ही दोस्तों वहाँ पर हिंदू लोग भी हैं। अगर हम बात करें तो इंडोनेशिया के अंदर लगभग चालीस लाख के आसपास लोग हिंदू लोग भी रहते हैं। प्लस में दोस्तों इंडोनेशिया की जो हिस्ट्री है, जैसा मैंने आपको बताया कि सिक्सटीन सेंचुरी यानी सोलहवीं शताब्दी से पहले पहले वहाँ पर क्या हिंदू रूलर हुआ करते थे, यानी हिंदू साम्राज्य हुआ करता था। तो वो भी थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों जो लास्ट हिंदू एम्पायर था वहाँ पर, उसका नाम था दोस्तों मजापहित। मजापहित, याद रखना मजापहित ये डायनेस्टी थी। जैसे हमारे यहाँ पर होती थी ना कि मुगल डायनेस्टी में बाबर अकबर इस तरीके से हैं, वैसे ही वहाँ पर क्या थी अपनी, ये ध्यान रखना, जैसे मौर्य वंश हुआ करता था एंशिएंट इरा में, वैसे वहाँ पर क्या थी मजापहित नाम की क्या हिंदू डायनेस्टी थी जो वहाँ पर रूल क्या करती थी। ये कब तक शासन करती थी? सोलहवीं शताब्दी तक। फिर सोलहवीं शताब्दी में क्या है दोस्तों, यहाँ पर इस्लाम का इंट्रोड्यूशन होता है, इंट्रोडक्शन होता है, और फिर इस्लाम ने इन एरिया को क्या है एक्वायर कर लिया था। यानी इस्लाम क्या है बेसिकली अगर हम बात करते हैं तो दोस्तों जो हमारा वेस्ट एशिया वाला पार्ट है वहाँ से इस्लाम इस एरिया के अंदर आके क्या है धीरे धीरे कब्जा अटैक कर लेते हैं और इस एम्पायर को अपने अंदर मिला लेते हैं। तो यही रूट्स हैं जो हिंदू धर्म से बिलोंग करती हैं। इसके अलावा दोस्तों इंडोनेशिया में बुद्धिज्म धर्म है वो भी हमें देखने को मिलता है, लेकिन ये ध्यान रखना कि वहाँ पर जो लास्ट हिंदू एम्पायर था उसका नाम था मजापहित, जो कि सिक्सटीन सेंचुरी तक रूल करता था। इसके बाद में धीरे धीरे वहाँ पर मुस्लिम एम्पायर आ गए थे। और इससे पहले की अगर हम बात करें तो दोस्तों वहाँ पर जैसे कुछ आइलैंड्स हैं, बाली का नाम सुना होगा आपने, साथ में आपने सुलावेसी, साथ में अगर हम बात करें तो सुमात्रा का साउथर्न पार्ट है, उन एरिया में दोस्तों आज भी बड़ी मात्रा में हिंदू टेम्पल और हिंदू कम्युनिटी हैं वो रहती हैं। तो ये कहीं ना कहीं आप बोल सकते हो कि एंशिएंट हिस्ट्री से जो ट्रेसेज हैं, रूट हैं, वो दोस्तों इंडोनेशिया के साथ ये हैं, इंडिया की कनेक्ट हो रही हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है। प्लस में दोस्तों इंडिया है वो इस हिस्से के साथ क्या है अपने रिलेशन बहुत पहले से ही रखता है, क्योंकि यहाँ पर भी हिंदू डायनेस्टी हुआ करती थी और यहाँ पर भी इंडिया के ट्रेड वगैरह हुआ करते थे, इसलिए दोस्तों इन देशों के साथ हमारे रिलेशन क्या है काफ़ी अच्छे हैं। प्लस में और अगर हम बात करें तो दोस्तों मैपिंग वगैरह के क्वेश्चंस यहाँ से क्या हैं ज़्यादा आने के चांसेस होते हैं, तो उनका थोड़ा सा हमें ध्यान है वो रखना है। तो उम्मीद करता हूँ कि आज आपको सेशन है वो बड़ा अच्छा लगा होगा। तो चलिए थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट डिस्कशन में।